Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम dishonest shopkeeper के बारे में जानेंगे। S S C C P O में हाल ही में जो आंसर की रिलीज़ हुआ था उसमें एक क्वेश्चन आया था dishonest shopkeeper के ऊपर, वो थोड़ा घुमा फिरा के दिया था। तो उस टाइप के क्वेश्चन हम कैसे थर्टी सेकेंड के अंदर बेसिक वे में करेंगे और short trick में पंद्रह से बीस सेकेंड में करेंगे वो हम देखेंगे, इसमें सीखेंगे। मैं चार पांच क्वेश्चन करूँगा, सारे के सारे आपको थर्टी सेकेंड के अंदर ही हो जाएगा बेसिक वे में, और आपका ट्रिक लगाओगे तो पंद्रह बीस मिनट में हो पंद्रह बीस सेकेंड में हो जाएगा। सो चलिए शुरू करते हैं। मैं दो चीज़ बताऊंगा, एक बेसिक और एक आपका ट्रिक। तो दोनों ही बहुत ही इजीली आप समझ जाओगे। जितने भी डिफ़िकल्ट, जितने घुमा फिरा के देखे ना, बेसिक वे में बहुत ईजीली हो जाता है। तो मैं आपको बताता हूँ और ध्यान रखना थर्टी सेकेंड में ही हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले dishonest shopkeeper. Dishonest shopkeeper जब भी हम दिमाग में आता है तो एक चीज़ हमें हमेशा ध्यान में रखना है, वो क्या है? Ideal case. Ideal case ideal case क्या है? मान लो आप वन थाउजेंड ग्राम कुछ सामान खरीद रहे हो और उसका कॉस्ट प्राइस होता है वन थाउजेंड रुपीज़, या फिर हंड्रेड ग्राम कुछ सामान खरीद रहे हो तो फिर उसका कॉस्ट प्राइस होता है हंड्रेड रुपीज़। ये होता है हमारा आइडियल प्राइस। ग्राम के जगह केजी ले सकते हो। तो ये है हमारा कॉस्ट प्राइस या फिर आइडियल आइडियल केस। तो इसे हमेशा ध्यान में रखना है, जब भी क्वेश्चन आए ये ये एक लाइन आपको लिखना है ताकि इसके ऊपर ही आप जो भी कंडीशन दे रखा है क्वेश्चन में उसके ऊपर आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और दूसरा चीज़ मैं बता देता हूँ, जब भी कोई दुकानदार चीट करता है, फ्रॉड करता है, दो वे में फ्रॉड करता है। सबसे पहले वो खरीदने के टाइम फ्रॉड करता है। वो कैसे? आप होलसेलर के पास जाते हो, आप एक dishonest shopkeeper हो, तो आप क्या करोगे, वन थाउजेंड रुपीज़ का चीनी मांगोगे तो वन थाउजेंड ग्राम का आपको दे देगा। वन थाउजेंड ग्राम के बदले में आप क्या करोगे, दो सौ ग्राम एक्स्ट्रा ले आओगे उससे फ्रॉड करके। तो ये हो गया dishonesty while buying the goods. Selling के टाइम क्या होता है ना, आप कस्टमर आया है आपके पास, एक हज़ार रुपये दिया, एक हज़ार ग्राम चीनी लेना है, उसको आप आठ सौ ग्राम बेच रहे हो, तो उसे नहीं पता कि वो आठ सौ ग्राम ले रहा है, वो एक हज़ार रुपये दे रहा है एक हज़ार रुपये चीनी का, पर आप उसे आठ सौ ग्राम दे रहे हो, तो आपको यहाँ पे भी प्रॉफिट हो रहा है पच्चीस परसेंट का। तो वो कैसे कैलकुलेट करता है ये प्रॉफिट मैं अभी मैं बता देता हूँ, फिर हम क्वेश्चन को जाएंगे। सबसे पहले He takes twelve hundred gram instead of one thousand gram. ये क्या है? बाइंग के टाइम, ठीक है। ओके, सो एक हज़ार ग्राम का सामान उसे लेना चाहिए था, वो ले आया है बारह सौ ग्राम का। तो प्रॉफिट कितना बन रहा है? हमेशा प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे आप स्मॉल वैल्यू रखेंगे और इस टू रेशियो लगाएंगे बारह सौ ग्राम। तो यहाँ पे हमारा लार्ज वैल्यू, तो यहाँ पे कितना प्रॉफिट बना है खरीदने के टाइम? ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट बना है, ठीक है। अभी क्वेश्चन में कैसे देगा ना, एक dishonest shopkeeper ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट बनाता है वाइल बाइंग, ठीक है। इसका मतलब यही है, एक हज़ार ग्राम का चीनी लेना था, वो बारह सौ ग्राम का चीनी ले आया है। अभी सेलिंग का बात करते हैं। He gives eight hundred gram instead of one thousand gram. अभी किसी अभी इसको प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं? मैंने बोला स्मॉल वैल्यू यहाँ पे रखना है, फिर रेशियो, फिर लार्जर वैल्यू। तो कितना हुआ? पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट बनाता है। इसका मतलब ये है आठ सौ रुपये उसे मिलना था। आप मान लो एक कस्टमर गया, वो बोला कि मुझे एक हज़ार रुपये का चीनी दो, आपने उसे आठ सौ ग्राम दे दिया जो कि आठ सौ रुपये का चीनी है। आठ सौ रुपये मिलना था, आठ सौ रुपये का चीनी दिया है, आठ सौ रुपये मिलना था, पर उसे मिला कितना? एक हज़ार रुपये, क्योंकि उसने फ्रॉड किया है। तो यहाँ पे उसका प्रॉफिट बन रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। इसमें क्या देगा? Twenty five percent while selling, ठीक है। आप ये दो चीज़ें ध्यान में रखिए। मान लो एक दुकानदार खरीदने के टाइम ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट करता है, फिर बेचने के टाइम ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट करता है, तो फिर यहाँ पे वो एक सक्सेसिव प्रॉफिट बना रहा है। खरीदने के टाइम उसके ऊपर वो बेचने का प्रॉफिट बनाता है, तो ये सक्सेसिव प्रॉफिट होता है। तो चलिए अभी क्वेश्चन आंसर करते हैं, फिर आप समझ जाएंगे किस तरह से बेसिक पे में थर्टी सेकेंड के अंदर ही होगा, वो आप देख लेते हैं।
एक dishonest shopkeeper प्रॉमिस करता है वो अपने प्रोडक्ट को कॉस्ट प्राइस पे बेच रहा है। तो सबसे पहले हम आइडियल केस लगाएंगे वन थाउजेंड ग्राम का वन थाउजेंड रुपीज़, या फिर आप इसे बोल सकते हैं हंड्रेड ग्राम का हंड्रेड रुपीज़, जो भी आप बोल सकते हो। फिर वो क्या करता है, uses forty percent less weight, वो फ्रॉड करता है और कस्टमर को फोर्टी परसेंट लेस देता है, मतलब सिक्स हंड्रेड ग्राम देता है। और पैसा कितना लेता है, एक हज़ार रुपीज़। तो सिक्स हंड्रेड ग्राम का कितना पैसा बनता है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़, पर वो लेता है वन थाउजेंड रुपीज़। तो प्रॉफिट कितना कर रहा है, यहाँ पे आ जाएगा आपका कितना, वन थाउजेंड माइनस सिक्स हंड्रेड कितना आएगा, फोर हंड्रेड। फोर हंड्रेड का जो प्रॉफिट कर रहा है किसके ऊपर, सिक्स हंड्रेड ग्राम के ऊपर। सो फोर बाई सिक्स मतलब sixty six point six six percentage. ये मैंने बस आपको एक बार बता दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप खुद ही आप ये कैलकुलेट कर लेंगे कितना आ रहा है। तो ये हो गया आपका प्रॉफिट। अभी हम ये हो गया हमारा बेसिक वे में। एग्जाम में आपको बस one thousand gram one thousand rupees एक बार ये आइडिया लगाना है। फिर आपको यहाँ दिया है फोर्टी परसेंट लेस वेट, तो सीधा सिक्स हंड्रेड ग्राम ये आप डायरेक्टली कर सकते हैं। और सिक्स हंड्रेड वन थाउजेंड कितना हो रहा है, आप अगर ये two zero two zero cancel out कर देंगे तो दो तिया दो पंचा, सो दो प्रॉफिट हो रहा है, दो प्रॉफिट बना रहा है किस पे, तीन पे। So two by three is equal to sixty six point six six. तो इसमें ज़्यादा कुछ कैलकुलेशन नहीं है, देखते ही बन जा रहा है। तो ठीक है, इसको हम short tricks में कैसे करेंगे। तो जैसे कि मैंने बताया था उसको प्रॉफिट कितना हो रहा है, फोर्टी परसेंट लेस वेट जब वो करता है तब उसको प्रॉफिट बनता है, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में दे his profit percentage, वो प्रॉफिट बना रहा है, दे कितना रहा है, फोर्टी परसेंट लेस दे रहा है। ओके, सो हम यहाँ पे फोर्टी परसेंट लेस का कैसे लिखते हैं, फोर्टी परसेंट को कैसे लिखते हैं, टू बाई फाइव पर लेस, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फाइव माइनस टू थ्री हो जाएगा। सो हम इसको इस तरह से लिखेंगे, वो क्या बना रहा है, प्रॉफिट बना रहा है। प्रॉफिट जब बनाएगा तो कैसे लिखते हैं हम, small value ratio large value. So यहाँ पे रहेगा थ्री, यहाँ पे रहेगा फाइव, ठीक है, forty percent less, so minus किए हमने। अगर फोर्टी परसेंट मोर होता तो फिर प्लस करते, वो भी नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगा किस तरह से। तो थ्री फाइव कितना प्रॉफिट, दो का प्रॉफिट, तो टू बाई थ्री। सो ये हो गया sixty six point six six.
सो क्वेश्चन में देखते ही फोर्टी परसेंट लेस मतलब आप बस इतना ही दिमाग में कैलकुलेट करेंगे, फोर्टी परसेंट लेस मतलब पाँच का तीन, ठीक है। तो कितना प्रॉफिट बना रहा है, मतलब आप छोटा वैल्यू से बड़ा वैल्यू तक जाओगे, कितना दो रुपये का प्रॉफिट बन रहा है, तो किस पे, तीन पे, सो टू बाई थ्री। बस ये आप आ, बिना पेन एंड पेपर के कैलकुलेट कर सकते हैं। ये है short trick. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में इन दोनों को फिर से यूज़ करेंगे तो और अच्छी तरह से समझ आएगा। A dishonest shopkeeper promises to sell his goods at thirty percent profit. Okay, so सबसे पहले जब भी आप इस तरह के क्वेश्चन देखोगे क्या करोगे, आप आइडियल केस लगा लोगे, वन थाउजेंड का वन थाउजेंड, ये है आइडियल केस। फिर आप पढ़ोगे a dishonest shopkeeper promise to sell his good at thirty percent profit. कितने में प्रॉफिट में वो प्रॉमिस कर रहा है, thirty percent profit, so one three double zero. तो इतने में वो बेच रहा है, प्रॉफिट करके बेच रहा है, ये बोल रहा है वो at profit, but he uses eight hundred gram weight instead of one K G. तो कितना वेट डाल रहा है, आठ सौ ग्राम का डाल रहा है वन के जी के जगह। Find his actual profit percentage. Actual profit कितना बना रहा है, बेच कितना ले रहा है तेरह सौ में, और ये आठ सौ, तो कितना प्रॉफिट बना। यहाँ पे दो जीरो दो जीरो कैंसिल आउट कर लोगे तो फिर कितना होता है, five divided by eight into hundred is equal to sixty two point five percent. ये हो गया हमारा बेसिक वे में। अब हम ट्रिक यूज़ करेंगे। थर्टी परसेंट प्रॉफिट बना रहा है, थर्टी परसेंट प्रॉफिट मतलब दस का तेरह, ठीक है। But he uses eight hundred gram weight, आठ सौ यूज़ कर रहा है जबकि उसे करना था वन थाउजेंड, ठीक है। ये हो जाता है हमारा सक्सेसिव। सो क्या होगा, दो जीरो को दो जीरो कैंसिल आउट होगा, ये दस ये दस cancel, so eight is to thirteen, so five is five divided by eight जो कि है sixty two point five percent हो गया। ये हो गया हमारा ट्रिक से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को जाते हैं। A dishonest shopkeeper promises to sell, सबसे पहले हम कर लेंगे वन थाउजेंड का one thousand to sell is good forty four percent loss but he uses nine. Okay, वो क्या कर रहा है, पहले forty four percent loss loss से बेच रहा है, ये वो खुद बता रहा है। सो, कितना हो रहा है, five six zero loss, but he uses nine ten gram. कितना ग्राम यूज करें, नौ सौ दस, ठीक है। Gram weight instead of one K G. Find his actual loss percentage. यहाँ पे उसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, कितना, जीरो को जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ninety one is to fifty six कितना लॉस कर रहा है यहाँ पे। इसको और भी काट सकते हो, थर्टीन is to eight कर सकते हो, Five loss on thirteen into hundred, तो कितना हो जाएगा thirty eight point four percent. So trick में करते हैं forty four percent loss, forty four percent loss, इसका मतलब क्या है, forty four divided by hundred is equal to eleven divided by twenty five, loss हो रहा है तो फोर्टीन। सो जब लॉस होता है तो लेफ्ट साइड हमारा बड़ा वैल्यू रहता है पच्चीस, राइट साइड फोर्टीन, क्योंकि यहाँ पे लॉस हो रहा है उसको। अगर गेन होता तो fourteen left side twenty five right side होता। तो अभी हो गया twenty five is to fourteen, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्या करेंगे, यहाँ पे दे रखा है नाइन टेन दे रहा है जबकि वन के जी देना चाहिए, तो यहाँ पे रखते थे nine ten is to one K G का वन थाउजेंड, ठीक है। अब हम इसको कैंसिल आउट करेंगे तो फिर सात से, so thirteen is to eight, ठीक है। तो कितना परसेंट हो गया, thirty eight point four percent. ये हो गया ट्रिक से। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। A trader cheats both his suppliers and his customer by using faulty weight. So supplier को चीट करता है, कस्टमर को चीट करता है। सप्लायर मतलब खरीदने के टाइम, सप्लायर मतलब बेचने के टाइम, दोनों को चीट करता है भाई फॉल्टी वेट पे ही buys। तो इसका एक आइडियल केस लगा लेते हैं। मैं हंड्रेड का हंड्रेड ऐसे आइडियल केस लगा दिया। When he buys from the supplier he take twenty percent more than the indicator weight. Okay, वो खरीदने के टाइम ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा चीज़ ले आता है। कितना पैसे देके, हंड्रेड रुपीज़ देके, जबकि वन ट्वेंटी देना चाहिए था। Weight when he sells to his customer he gives twenty percent less. बेचता कितना में, अस्सी, ट्वेंटी परसेंट लेस वेट लगाता है और उसका प्राइस अस्सी रुपये होना चाहिए, पर वो सौ में दे देता है। जब सौ का चीज़ मांगता है तो वो अस्सी रुपये अस्सी ग्राम का चीज़ देता है। इसका मतलब ये है, ठीक है। His customer he gives twenty percent less weight indicator weight. Okay, if he sells the article at the cost price what is his net profit. यहाँ पे उसका प्रॉफिट परसेंटेज कितना बन रहा है, यहाँ पे आप देखिए वन ट्वेंटी का हंड्रेड रुपीज़ होता है, एटी का हंड्रेड रुपीज़ होता है। जब हम ये दो चीज़, ये है उसका खरीदने के टाइम बाइंग, ये सेलिंग, सो, पहले ये दो हम इक्वल कर लेते हैं ताकि पता चल जाएगा। सो वन ट्वेंटी है, एटी है, यहाँ पे दो मल्टीप्लाई कर लिया तो ये कितना हो जाएगा टू फोर्टी और ये टू फोर्टी। सो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पे भी टू मल्टीप्लाई कर देता हूँ दो सौ, यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई तो यहाँ पे भी थ्री मल्टीप्लाई कर देता हूँ तीन सौ। सो टू फोर्टी ग्राम उसने ख़रीदा है कितने में, दो सौ में, बेच रहा है टू फोर्टी ग्राम कितने, तीन सौ में, तो उसका प्रॉफिट कितना हो रहा है one hundred profit on two hundred, that is fifty percent profit. Okay, so यहाँ पे कॉमा है, फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट वो बना रहा है, ठीक है। अभी नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, इसका short trick बता देता हूँ। जैसे कि ट्वेंटी परसेंट मोर, यहाँ पे देखो हम customer he takes twenty percent more, twenty percent more मतलब ट्वेंटी परसेंट मतलब कितना, एक बार वन डिवाइडेड फाइव, यहाँ पे प्रॉफिट बना रहा है तो सिक्स, तो इसको कैसे लगेगा फाइव is to six, ठीक है। Indicator weight and he uses less sales to his customer, he gives twenty percent less weight. Less मतलब वन बाई फाइव माइनस हो जाएगा, लेस है तो कितना हो जाएगा फोर। सो यहाँ पे भी प्रॉफिट बना रहा है तो फोर रेज टू फाइव, ठीक है। अब हम five five cancel out, two three कितना हो रहा है टू, यहाँ पे थ्री, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। सो, ये question C P O ninth November first set में आया था। यही वो क्लमजी क्वेश्चन है जो कि बहुत इजीली थर्टी सेकेंड के अंदर हो जाएगा। सबसे पहले बेसिक पे मैं बताता हूँ, वन थाउजेंड ग्राम का वन थाउजेंड, ठीक है। A faulty machine reads one kilogram when nine hundred gram is actually weighted on it. The shopkeeper mark the price of, अच्छा वन थाउजेंड के जगह वो कितना बेचता है नाइन हंड्रेड ग्राम, ठीक है। Goods by ten percent, shopkeeper mark the price of the goods by ten percent, इसको एक ग्यारह सौ मार्क करके रखा है। But unfortunately he was caught by the metrology department and then uh, the and then they order him to repair his weighting machine. Okay, so यहाँ तक क्या चल रहा था, डिसऑनेस्टी चल रहा था। फिर वो पकड़ा गया और फिर सब सही हो गया। तो डिसऑनेस्ट के केस में अभी वो क्या कर रहा है, नौ सौ ग्राम चीज़ को कितने में बेच रहा है, ग्यारह सौ में। यहाँ यहाँ तक फ्रॉड चल रहा है, ठीक है। फिर वो पकड़ा गया एंड गिव पनिशमेंट दिया गया कि अब वो मशीन ठीक कर दिया है। अभी नौ सौ ग्राम को नौ सौ रुपये ही दिखाता है वो मशीन, ठीक है। पर उसको पनिशमेंट की तरह ten percent discount on cost price, okay so ten percent उसको डिस्काउंट देना पड़ेगा कॉस्ट प्राइस के ऊपर। उसका कॉस्ट प्राइस कितना है, ये था उसका कॉस्ट प्राइस वन थाउजेंड को वन थाउजेंड रुपीज़, ये कॉस्ट प्राइस है, इसके ऊपर उसको टेन परसेंट डिस्काउंट देना पड़ेगा।
तो मतलब यहाँ पे हो जाएगा नाइन हंड्रेड, ठीक है। वन थाउजेंड ग्राम को उसको बेचना पड़ेगा नौ सौ रुपये में। अभी ये क्या है, करंट सिनेरियो। फ्रॉड के टाइम उसको नौ सौ ग्राम को ग्यारह सौ रुपये में बेचता था, अभी नौ सौ में बेच रहा है। तो यहाँ पे दे रखा है एक केजी का बीस रुपये अभी देते हैं कस्टमर, ठीक है। Cost price of a month if each customer is now paying rupees twenty rupees for one K G. One K G मतलब हंड्रेड वन थाउजेंड ग्राम का नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है, हम इसको यूनिट मान लेते हैं। नाइन हंड्रेड यूनिट का वैल्यू कितना दे रखा है, ट्वेंटी रुपीज़। तो पूछा है हमें then before the rate dash amount have been paid for the same quantity. Same quantity मतलब सेम वन थाउजेंड को प्रीवियसली कितना वो बेचता था, कितने रुपए में। सो नाइन हंड्रेड ग्राम को ग्यारह सौ यूनिट ये मान लेते हैं यूनिट में बेचता था, ठीक है। अभी हम कितना निकालेंगे, वन थाउजेंड ग्राम का निकालेंगे। कितना है, ग्यारह सौ divided by nine hundred into one thousand, ठीक है, इतना रुपए में। पर हमें ऑलरेडी वैल्यू पता है, ये कितना है, नाइन हंड्रेड यूनिट का वैल्यू कितना है, बीस रुपये। तो वन यूनिट का value twenty by nine hundred, तो इतना यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा into twenty by nine hundred, ठीक है, is equal to कितना होगा, twenty two thousand divided by eighty one. So यहाँ पे दो जीरो दो जीरो कैंसिल आउट, ये दो जीरो ये दो जीरो कैंसिल आउट, बारह सौ, ओके। सो यहाँ पे ट्वेंटी टू हंड्रेड हो जाएगा बाई एटी वन। कितना आ रहा है, twenty seven point one six. इसे इसे कैसे कैंसिल आउट करेंगे, एटी वन है या फिर डायरेक्टली आप एटी वन से डिवाइड करोगे, या फिर इसको ऐसे मान लेता हूँ नाइन इंटू नाइन। सो पहले नाइन से काटोगे, कितना कितना कटेगा, two four four point four four. फिर से आप इसमें इसको नाइन से काटोगे तो कितना होगा, twenty seven point one six, ठीक है। ये हो गया बेसिक मेथड। आप स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाओगे और एक साथ करते जाओगे तो फिर थर्टी सेकेंड के अंदर सीधा हो जाएगा। अभी हम इसको short ट्रिक में करेंगे। देखो सबसे पहले दिया है one K G when nine hundred gram, तो यहाँ पे वो उसने प्रॉफिट कर रहा था nine hundred one K G कर लो। फिर shopkeeper mark his price by ten percent, तो कितना हो जाएगा, दस का ग्यारह।
सबसे पहले इतना कैलकुलेट कर लेते हैं क्योंकि इसके बाद उसका मशीन ठीक हो जाता है। तो ये फ्रॉड केस है, फ्रॉड केस का फ्रॉड केस का कितना बन रहा है वो पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कितना आ जाएगा, ये दो जीरो दो जीरो कैंसिल आउट, दस दस cancel out, nine is to eleven, ठीक है। अभी नया केस क्या बोल रहा है कि एंड he punishment दिया गया ten percent discount on cost price. तो करेंटली उसे टेन परसेंट डिस्काउंट देना पड़ेगा कॉस्ट प्राइस से, मतलब उसका लॉस होगा टेन परसेंट क्योंकि कॉस्ट प्राइस पे डिस्काउंट दे रहा है वो। सो, यहाँ पे दस का हो जाएगा नौ, ठीक है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये है फ्रॉड केस और ये है करंट, अभी सिनारियो, करंट का सिनारियो। और हमें पता है कि each customer is now paying twenty rupees for one K G. अभी कितना दे रहा है, ये क्या है, वो सेलिंग प्राइस है, दस का नौ में बेच रहा है। तो यहाँ पे लोग ट्वेंटी रुपीज़ दे के ले रहे हैं। तो हमें पूछा है तो पहले कितना ले रहे थे, पहले उनको कितना दिया जा रहा था, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, ये दो इक्वल करेंगे पहले। So nine into ten into ten या ten into nine into nine, so कितना आ गया, नब्बे is to one one zero, ninety is to eighty one. So यहाँ पे एटी वन का वैल्यू दे रखा है ट्वेंटी रुपीज़ और हमें पूछा है वन वन जीरो का कितना वैल्यू है, तो कितना आएगा, twenty into one one zero divided by eighty one, जैसे कि मैंने कैलकुलेशन बताया था, आंसर क्या आता है twenty seven point one six. So ये तो हो गया आपका short trick और Basic मेथड में। आप इन दो मेथड में करोगे तो फिर क्वेश्चन पढ़ते ही आप बेसिक वे में स्टार्ट कर लोगे तो थर्टी सेकंड में हो जाता है। आप एक दो बार प्रैक्टिस करो, डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन लो और बेसिक वे में स्टार्ट करो उसको करने के लिए और आपका हो जाएगा। So thanks friend, thanks for watching, please subscribe to this channel, thank you.